न्मस्कार दोस्थों आज की जो वीडियोएश के नने बाद करने हSu आपको देखने को मिलेगा इलेक्टिक टल चारजर का लेकिन एक को टॉप चारजर ये जे बाडी इसके बारे में में डिसकास करना है वह है रeze हमारा विस्टी टम चार्जमी टाइब का वी एशी टिव्ड चार्जरagar Turkey शेस्नमारा ये तो इसमेर बिस्थी तर्बाइब लेकिन आगे वह जाने से पहले हम पहले डिसकस कर लेते हैं इसके पार्ट के बारे में तो सबसे पहले हम डिसकस कर लेते हैं तर्बाइन यहां पर बेसिकली हमारा exhaust gas strike करता है उसके बाद हमारा second inlet port जो हमारा basically जहांसे exhaust gas अंदर आएगी जहांसे again exhaust gas अंदर आएगी और inlet slide wells का काम है इसको और बूस्टिंग के बाइपास चैनल है इन दोनों को जो ओपन करना उसके बाद हमारा valve actuator जो basically हमारा किस से connected है ECU से जो हमारा क्या full form होती है electronically control unit इसके पहले system जिसके अंदर आता है वो आता है हमारा only one intake port open one intake port का मतलब यह सिर्फ second वाला जो है अपे open है अब second वाले से ही जो है सिर्फ exhaust gas आएगी और यह system जो है basically हमारा low speed engine के लिए जो हम इस्तमाल करते हैं अब इसके अंदर होता कि है basically कि मान लीजिए आपका exhaust gas है वो हमारे इसके अंदर ट्राइवल कर रहा है अब हमें turbine घुमानी है turbine घुमानी है उससे हमारे impeller घुमेगा और उससे जो है air compress होके हमारे engine के अंदर जाएगी तो होता कि है इसके अंदर लाएंगे तो इसमें क्या हो रहा है कि हमारा exhaust gas पी अंदर आ रही है और हमने इसका pressure जो है exhaust का pressure उसको भी जो है थोड़ा increase कर दिया है तो क्या होगा कि जैसे हम इसको increase कर दे तो यहां पे आपको high speed देखने को मिलेगी अब high speed जो है basically क्या create करेगा turbine को जतनी जल्दी घुमाइगा उतना तेज high compression create होगा speed बढ़ेगी और उसी साबसे जो हमारा आगे आगे पुरा system जो है या फिर मैं कहूं जो आपका air जो आपकी engine ब्लॉक में जाना चाहिए वो हमें मिलेगा लेकिन अब मान लीजे कि आपका जो है over boost हो रहा है या फिर जो है आपका pressure जो हो रीच हो चुका है तो उस pressure को decrease करने के लिए जो है हम इस system को पीछे की तरफ slide करेंगे इस पूरे sleep को पीछे की तरफ slide करेंगे अब जैसे हमने पीछे की तरफ slide किया तो हमने यहां का pressure और speed of turbine दोनों को ही जो है control कर लिया क्यों तो चोटा मू रहेगा तो आपकी speed जाधा रहेगी आपका pressure जाधा रहेगा ठीक है अब जैसे हमने कोई बड़ा मूज को बना दिया तो क्या हुआ कि इसकी speed भी कम हो गई और इसका pressure भी कम हो गए तो turbine की जो speed है वो भी जो हमने यहां पर control कर ली तो इस तरीके से जो है basically हम इसके अंदर controlling करते हैं पूरे system का अब मान लीजे कि तब भी अब आपकी काड़ी की speed हो गए कम से कम 140 या फिर अब मान लीजे 180 तो यहां पे जो है ओवर बूस्टिंगी conditions भी create होंगी तो और बूस्टिंगी condition में यह और पीछ चला जाएगा और जो हमारा bypass channel है वहां से जितना भी air होगा वह बाकी जो है इस प्रेशर को और कर देगा ताकि हमारे पूरे का पूरा system जो है एक प्रॉपर प्रेशर के अंदर या प्रॉपर मेंटेनेवल प्रेशर के अंदर काम करें इस तरीके से जो है कुछ हमारा वी एस्टी टबो चाजर काम करता है वेरिबल स्पीड टबाइन और इसकी जो वर्किंग है दोनों से टबो चार्जर से तो आशकरता हूं आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी वी एस्टी टबाइन के उपर अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक जरूर करें शेयर करें और सब्सक्राइब करवां चानल को कि हर अफते यह जो हम ऐसी वीडियो डालते जरेते यह